दोस्तों Rohit Sharma ने एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ फिर मारा दोहरा शतक, जिसे देख पाकिस्तान के खिलाड़ी हैरान रह गए। एक बार फिर Rohit Sharma ने पाकिस्तानियों को मजा चखा दिया। दोस्तों अगर आप भी Rohit Sharma की बल्लेबाजी के बारे में विस्तार से जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर दें। चलिए विस्तार से बताते हैं। दोस्तों इस समय इंडिया और पाकिस्तान के जो मैचेस हैं वो काफी ज्यादा चर्चे में चल रहे हैं। हाल ही में Rohit Sharma ने ऐसी बैटिंग की जो हर किसी को हैरान कर दिया। दोस्तों Rohit Sharma कितने ताबड़तोड़ खिलाड़ी है ये तो आप सभी को पता ही होगा। Rohit Sharma के 264 रन के बारे में तो हर कोई जानता ही है, जो कि Rohit Sharma ने श्रीलंका के खिलाफ 2014 में लगाया था। दोस्तों जब इंडिया और पाकिस्तान का मैच होता है तो हर खिलाड़ी लाइमलाइट में आ जाता है। अगर हम दोनों देशों की बात करें कि कौन सबसे ज्यादा एशिया कप जीता है तो वो है इंडिया। इंडिया ने पूरे 7 बार एशिया कप जीता है। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान केवल 5 ही बार जीत पाया। दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं Rohit Sharma के बल्लेबाजी के ऊपर। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में 28 तारीख को मैच खेला जाएगा। उसके लिए दोनों देशों के खिलाड़ी काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। खिलाड़ी ही नहीं बल्कि लोग भी इस मैच के लिए एक्साइटेड हैं। दोस्तों इससे पहले दोनों टीमें काफी तगड़े से प्रैक्टिस कर रही हैं। दोस्तों इंडिया की तरफ से Rohit Sharma ने काफी तगड़ी प्रैक्टिस की। Rohit Sharma ने इस प्रैक्टिस के दौरान काफी लंबे लंबे छक्के लगाए और काफी लंबी पारी भी खेली। दोस्तों इस प्रैक्टिस मैच में Rohit Sharma ने एक बार फिर इंडिया के लिए दोहरा शतक लगाया। वो 90 गेंदों का सामना करते हुए पूरे 210 रन बनाए। उनका जो पूरा स्कोर था वो केवल छक्के के कारण ही था। तो बहरहाल ये जो पारी है ये एक प्रैक्टिस मैच में है। ये जो पारी है ये इंटरनेशनल में काउंट नहीं होने वाला है।